स्वागत है आपका अपने चैनल Eklavya Study Point पे और मेरा नाम है सचिन। और आज की इस वीडियो में हम Class 12th की Geography पढ़ेंगे और जो आपकी पहली बुक में से जो आपका दूसरा चैप्टर है विश्व जनसँख्या वितरण घनत्व और वृद्धि, इसके मोस्ट इंपोर्टेंट MCQ आज हम देखेंगे। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और जिन बच्चों को नहीं पता कि नोट्स कैसे पढ़ने हैं तो आपको बताना चाहूँगा कि हमने नोट्स जो हैं आपके लिए वेबसाइट पे डाले हैं, हमारी वेबसाइट पे। और वेबसाइट तक पहुंचने के स्टेप्स आपको बता देता हूं। सबसे पहले आपको गूगल ओपन करना है, उसके बाद आपको सर्च बार पे Eklavya Study Point dot com लिखना है। उसके बाद आपके सामने कुछ ऐसी स्क्रीन खुलेगी और जो पहले ही जो आपको वेबसाइट दिखेगी यहाँ पे Eklavya Study Point dot com, यही हमारी वेबसाइट है। इस पे जब आप क्लिक करोगे तो आपके सामने हमारा होम पेज खुल जाएगा और ये जो तीन लाइनें आपको दिख रही हैं इस पे जब आप क्लिक करोगे तो आपके सामने कैटेगरीज खुल जाएंगी। आपकी क्लास जो भी हो, आप अगर 12th क्लास के हैं तो आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है Class 12th वाली कैटेगरी पे और फिर आपके सामने सब्जेक्ट की कैटेगरीज आ जाएंगी। तो आपको जो भी सब्जेक्ट के नोट्स पढ़ने हैं आप यहाँ से जाके पढ़ पाएंगे। कुछ सब्जेक्ट्स के एक या दो सब्जेक्ट के नोट्स अभी पूरी तरीके से नहीं डले हैं, बाकी लगभग डल चुके हैं, तो आप जाके यहाँ से पढ़ना स्टार्ट कर सकते हैं। और अगर आपकी कोई प्रॉब्लम या कोई डाउट हो तो आप मुझे Instagram पे फॉलो कर सकते हैं, मेरा यूजर नेम आपके सामने है। तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे MCQs, ठीक है, जो बहुवैकल्पिक प्रश्न होते हैं। चार आपको मैं ऑप्शंस दूंगा और आपको बताना है सही आंसर कौन सा है। एक या दो क्वेश्चन के आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताओगे जब मैं आपसे पूछूंगा। तो, तो पहला जो आज का क्वेश्चन है वो है जनसँख्या वितरण शब्द का अर्थ डैश इस बात से लगाया जाता है, ठीक है, यानी कि इसमें क्या आएगा। पहला विकल्प है लोगों का कार्य क्या है, इस बात से लगाया जाता है, या फिर भूपृष्ठ पर लोग किस प्रकार वितरित हैं, इस बात से लगाया जाता है, या फिर लोगों का अनुपात क्या है, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो ये जो क्वेश्चन है जनसँख्या वितरण शब्द का अर्थ, ये इस बात से लगाया जाता है कि भूपृष्ठ पर लोग किस प्रकार वितरित हैं, तो ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन है एशिया में बहुत अधिक स्थानों पर कम लोग और कम स्थानों पर बहुत अधिक लोग रहते हैं। ये जो कथन मैंने पढ़ा आपके सामने, ये किस विद्वान ने कहा है, ठीक है, आपको पहचानना है अगर आपको याद हो तो। तो इसका पहला विकल्प है माल्थस ने, option B is Ratzel, option C है जॉर्ज बी क्रेसी और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो ये जो कथन है ये कहा है जॉर्ज बी क्रेसी ने, तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। तीसरा प्रश्न है आपके सामने, निम्नलिखित में से कौन सा कारण जनसँख्या वितरण को प्रभावित नहीं करता। क्वेश्चन को सही से सुनना है, इसमें यह पूछा गया है कि कौन सा कारण है जो जनसँख्या वितरण को प्रभावित नहीं करता। तो ऑप्शन ए है जल की उपलब्धता, ये तो करती है प्रभावित। ऑप्शन बी है भूआकृति, ये भी करती है। ऑप्शन सी है जलवायु, ये भी करती है। और ऑप्शन डी है मनोरंजन के साधन, ये थोड़ा सा अटपटा है, तो इसलिए ऑप्शन डी सही हो जाएगा आपका उत्तर, ठीक है। मनोरंजन के साधन जनसँख्या वितरण को प्रभावित नहीं करते।
चौथा प्रश्न है अब आपके सामने, जब लोग एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाते हैं तो वह स्थान जहां से लोग जाते हैं वो क्या कहलाता है, आपको बताना है। ठीक है, जहां से लोग जाते हैं, तो पहला ऑप्शन है आप्रवास, ऑप्शन बी है उत्प्रवास, ऑप्शन सी है उद्गम स्थान और ऑप्शन डी है गंतव्य स्थान। तो जब लोग जाते हैं एक जगह से दूसरी जगह पे और जहां से लोग जाना स्टार्ट करते हैं, यानी कि जहां से लोग जाते हैं वो कहलाता है आपका उद्गम स्थान। ठीक है, जो ओरिजिन होता है जहां से लोग जाते हैं। पांचवा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा जनसंख्या परिवर्तन का घटक नहीं है? ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ना है आपको। इसमें पूछा गया है कि वो कौन सा जो है मतलब जनसंख्या परिवर्तन का घटक इसमें से नहीं है। ऑप्शन ए है जन्म, ये है, और ऑप्शन बी है मृत्यु, ये भी होता है। ऑप्शन सी है प्रवास, ये भी होता है, इससे भी जनसंख्या में परिवर्तन हो सकता है। ऑप्शन डी है नगरीकरण। तो पांचवा जो क्वेश्चन है इसका सही उत्तर होगा नगरीकरण, क्योंकि ये जनसंख्या परिवर्तन का घटक नहीं है। छठा प्रश्न है अब आपके सामने, निम्नलिखित में से कौन सी दशा जनांकिकीय संक्रमण सिद्धांत की अंतिम अवस्था को दर्शाती है? ठीक है, आपको मैं कुछ यहाँ पे अवस्थाएं बताऊंगा, आपको बताना है कि इसमें से कौन सी वो अवस्था है या कौन सी दशा है जो कि जनांकिकीय संक्रमण सिद्धांत की अंतिम अवस्था, लास्ट वाली जो अवस्था होती है उसको दर्शाएगी। ऑप्शन ए है उच्च प्रजननशीलता एवं उच्च मृत्यता, ये नहीं होगा। ऑप्शन बी है महामारियां, ये भी नहीं होगा। ऑप्शन सी है जनसंख्या का अशिक्षित होना, ये तो बिल्कुल नहीं हो सकता। और ऑप्शन डी है नगरीय जनसंख्या, ये बात सही है, और तकनीकी रूप से विकसित, ये भी सही है। तो ऑप्शन डी यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। सातवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र विश्व में सघन आबाद क्षेत्रों का एक उदाहरण है? आपके सामने कुछ क्षेत्र बताऊंगा, आप मुझे बताएंगे कि इसमें से वो कौन सा क्षेत्र है जो दुनिया में सघन आबाद क्षेत्रों का एक उदाहरण है। आप मुझे इसका आंसर कमेंट बॉक्स में दोगे। तो पहला ऑप्शन है पश्चिमी चीन, ऑप्शन बी है नॉर्वे, ऑप्शन सी है संयुक्त राज्य अमेरिका का उत्तर पूर्वी भाग, और ऑप्शन डी है उत्तरी ध्रुव। तो ऑप्शंस आपके सामने है, इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। आठवां प्रश्न है, विश्व के मध्यम घनत्व के क्षेत्रों में औसतन जन घनत्व डैश पाया जाता है। तो जो मध्यम घनत्व वाले एरियाज हैं हमारी दुनिया के अंदर, उसमें औसतन जन घनत्व कितना होता है? ऑप्शन ए है 100 प्लस व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, यानी कि 100 से ज्यादा, या फिर 11 से 50 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, या फिर 200 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसमें जो मध्यम घनत्व के क्षेत्र होते हैं इसमें औसतन जो जन घनत्व होता है वो पाया जाता है लगभग 11 से 50 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा। नौवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कारक जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाला आर्थिक कारक है? ठीक है, जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाला आर्थिक, ठीक है, तो ऑप्शन ए है यहाँ पे जल, ये तो नहीं होगा। ऑप्शन बी है जलवायु, ये भी नहीं होगा। ऑप्शन सी है संस्कृति, ये भी नहीं होगा। और ऑप्शन डी है खनिज। तो इसमें जो आपका सही उत्तर होगा वो खनिज होगा। जो मिनरल्स होते हैं वो जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाले आर्थिक कारकों में से ही एक होते हैं।
दसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कारक जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाला सामाजिक एवं सांस्कृतिक कारक है? ठीक है, सामाजिक एवं सांस्कृतिक कारक। तो ऑप्शन ए है नगरीकरण, ये नहीं होगा। ऑप्शन बी है खनिज, ये आर्थिक में आ जाता है, ये भी नहीं होगा। ऑप्शन सी है औद्योगिकरण, ये भी आर्थिक में आ जाता है। ऑप्शन डी है धार्मिक महत्व के स्थान, ये आपका सही हो जाएगा, तो क्योंकि ये सामाजिक एवं सांस्कृतिक कारक है, तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा। ग्यारहवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से क्या जनसंख्या की वास्तविक वृद्धि को दर्शाता है? आपको बताना है कि कुछ ऑप्शंस आपको दूंगा और इसमें से देखते हैं कि क्या वो है जो जनसंख्या की वास्तविक वृद्धि को दिखाता है। ऑप्शन ए है जन्म माइनस मृत्यु, ये नहीं होगा। ऑप्शन बी है जन्म माइनस मृत्यु प्लस आप्रवास माइनस उत्प्रवास, ठीक है, जन्म माइनस मृत्यु प्लस आप्रवास माइनस उत्प्रवास। और ऑप्शन सी है जन्म प्लस मृत्यु, और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसमें ये जो फॉर्मूला आप देखोगे, जन्म माइनस मृत्यु प्लस आप्रवास माइनस उत्प्रवास, यही वो चीज है जो जनसंख्या की वास्तविक वृद्धि को दर्शाती है। तो बी ऑप्शन इज करेक्ट. बारहवां प्रश्न है आपके सामने, जनसंख्या वृद्धि दर डैश व्यक्त किया जाता है। यानी कि आप, आपको मैं ऑप्शन बताऊंगा कि जनसंख्या वृद्धि दर जो होती है वो कैसे व्यक्त की जाती है। ऑप्शन ए है यहाँ पे जनसंख्या में परिवर्तन जिसे प्रतिशत में व्यक्त किया जाता है, या फिर ऑप्शन बी है जनसंख्या में आर्थिक वृद्धि में व्यक्त किया जाता है, या फिर जनसंख्या में ह्रास में व्यक्त किया जाता है, या इनमें से कोई नहीं। तो इसमें जो सही आंसर होगा वो ऑप्शन ए होगा, क्योंकि जनसंख्या वृद्धि दर जनसंख्या में परिवर्तन है जिसे प्रतिशत में व्यक्त किया जाता है। ठीक है, अब तेरहवां प्रश्न है आपके सामने, जनसंख्या की प्राकृतिक वृद्धि में डैश के अंतर से उस क्षेत्र की जनसंख्या बढ़ती है। अब जो जनसंख्या की प्राकृतिक वृद्धि होती है उसमें किसके अंतर से जनसंख्या बढ़ती है? ऑप्शन ए है यहाँ पे प्रवास और आप्रवास, ये नहीं होगा। ऑप्शन बी है जन्म और मृत्यु, और ऑप्शन सी है केवल प्रवास, और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा जन्म और मृत्यु, क्योंकि जनसंख्या की प्राकृतिक वृद्धि में जन्म और मृत्यु के अंतर से ही उस क्षेत्र की जनसंख्या जो है वो बढ़ती है। चौदहवां प्रश्न है, अशोधित जन्म दर को डैश द्वारा व्यक्त किया जाता है। ठीक है, तो आपको बताना है कि किस द्वारा व्यक्त किया जाता है। ऑप्शन ए है प्रति हजार स्त्रियों द्वारा जन्म दिए गए जीवित बच्चों के रूप में, या फिर ऑप्शन बी है प्रति लाख स्त्रियों द्वारा जन्म दिए गए बच्चों के रूप में, या प्रति दस हजार स्त्रियों द्वारा जन्म दिए गए बच्चों के रूप में, या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होना चाहिए ऑप्शन ए, जो कि है प्रति हजार स्त्रियों द्वारा जन्म दिए गए जो जीवित बच्चे होते हैं उसी को हम अशोधित जन्म दर के रूप में व्यक्त करते हैं। अब पंद्रहवां प्रश्न है आपके सामने, प्रवासी जो किसी नए स्थान पर जाते हैं डैश कहलाते हैं। ठीक है, जो प्रवासी होते हैं वो जब किसी नए स्थान पर जाते हैं तो वो क्या कहलाते हैं? ऑप्शन ए है शरणार्थी, ये नहीं होगा। ऑप्शन बी है आप्रवासी, ऑप्शन सी है उत्प्रवासी, या फिर ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा आप्रवासी, क्योंकि प्रवासी जब किसी नए स्थान पर जाते हैं तो वहां पे वो क्या कहलाते हैं? आप्रवासी। ठीक है, तो हमारे आज के जो है पंद्रह क्वेश्चंस पूरे हो गए हैं और जल्दी ही हम नेक्स्ट चैप्टर की वीडियो भी आपके सामने जल्दी लाएंगे।
और वेबसाइट पे आप नोट्स जरूर पढ़िए। वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो आप चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, बेल आइकन दबा दें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।